So hello दोस्तो आज किस वीडियो में बताऊँगा YouTube Video Ads Tutorial के बारे में और आज किस वीडियो में आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप अपनी वीडियो को प्रमोट कर सकते हो Google Ads के तरू किस तरह से आप वीडियो Ads रन करोगे Google Ads की मदद से और आप अपने चैनल पे वीडियो और सब्सक्राइबर ग्रो करोगे Google Ads की help से बहुत सारे लोगों ने Google पे अपनी वीडियो को प्रमोट भी किया होगा कुछ चैलेंजे आते हैं अगर आप अपनी वीडियो को प्रमोट करते हो Google Ads पे बिना किसी जानकारी के जैसे आपका campaign बन भी जाता होगा और ad approve भी हो जाता होगा बट आपकी जो वीडियो पे वीडियो आते होंगे वो बहुत costly आते होंगे और आपके चैनल पे वीडियो ads के तुरू subscriber ग्रो नहीं करते होंगे इस तरह के challenges आपको जरूर face करना पड़ता होगा तो आज की इस वीडियो में मैं आपको simple सा तरीका बताऊंगा किस तरह से आप अपनी वीडियो को promote कर सकते हो Google ads के तुरू सारी चीजे आज की इस वीडियो में बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरह से अगर आप campaign बनाते हो तो आपका campaign जो है एप्रूब हो जाएगा जल्दी और आपको जो CP भी cost है यानि जो आपकी वीडियो पे views आता है वो बहुत ही कम पैसे में आएगा यानि आपको बहुत सस्ता भी पढ़ेगा और आपके चैनल पे उस ads के तुरू subscriber भी grow करेंगे और आपके views भी बढ़ेंगे ये सारी चीजें आज की वीडियो में बताऊंगा तो hey guys welcome back to my channel digital kaka मेरा नाम रहूर है और आप देख रहे हैं digital kaka channel तो चलिए चलते हैं वीडियो को start करते हैं और एक बात और कहना चाहूँगा अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लो क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं regular डालता रहता हूँ अपने चैनल पे तो चलिए चलते हैं वीडियो को start करते हैं तो guys यहाँ पे आगया मैं अपने laptop के screen पर और मैंने अपने google adwords का account है हो मैंने login कर लिया है आपके पास अगर google adwords का account नहीं है तो आपको account बनाना पड़ेगा google adwords का free में बनता आप google adwords का account बना सकते हो तो यहाँ पे आप मेरे screen पे देख सकते हो मैंने कुछ पैसे spend की है video ads पे यह different different campaign का different different result है बट एक overview आप देखेंगे तो यहाँ पे 12 पैसे में करीब 1.8 million views मैंने लाया है 13 million impressions total campaign पर आया है on an average किसी-किसी campaign पर 7 पैसे 6 पैसे भी आया है different different चीजे हैं ओ मैं कभी बाद में आपको दिखाऊंगा तो अभी क्या करते हैं अभी हम campaign create करने की बात करते हैं तो जो भी वीडियो को आपको promote करना है तो obviously ओ आपके किसी channel पर वीडियो डल गई होगी तो वीडियो को promote करने के पहले मैं कुछ tricks आपको बता रहा हूँ जो भी वीडियो आप promote करोगे ना Google Ads पर या जो भी आपको promote करना है तो आपकी वीडियो की जो length है उसको छोटी रखो चार से पांच मिनट की वीडियो रखो और आपको overall channel promote करना है बट एक जो वीडियो को promote करना है उसकी quality जादे से जादे अच्छी रखो जितना अच्छा स अच्छा रख सकते हो थोड़ा बहुत investment भी उस वीडियो पर करना है तो करो फिर उस वीडियो पर campaign चलाओ फिर रिजल्टा देखो तो चलो चलते हैं एक बाद तरीका देखते हैं कि किस तरह campaign हम बनाएंगे तो सबसे पहले आपको अपने channel को link कर लेना यहां पर ठीक है भी हो सकते हैं मेरे भी हो सकते हैं कोई भी हो सकता है यहां पर तीन channel मैंने यहां पर link किया है ठीक है तो आपको अपने channel को यहां पर link करना है ठीक है जो भी channel आपको link करना है आप search करोगे और यहां पर उसको link कर दोगे यह channel है link करोगे यहां पर पूछेगा I on this channel someone else on this channel अग की email id डालके सेंट request कर दोगे यह तो हो गया process ठीक है जो पहले आपको अपनी channel को यहाँ पर link करना है Google AdWords के account में इस बात का ध्यान देना है अब हम चलते है campaign create करने के process में यहाँ पर new campaign आप देख रहे हो इस पर आपको click कर देना है यहाँ पर new campaign campaign का option आ रहा है इस पर आपको click कर देना है क्या करना आपको create campaign without a goals रखना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर video पर आना है आपको video select कर लेना है अब आपके सामने इतने तरीके से बता रहा हूं अगर आप first time campaign बना रहें तो बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं campaign name होता है आपकी जानकारी के लिए आपने किस campaign पर आप ताम कर रहे हैं तो कुछ भी रख सकते हैं तो मैं यहाँ पर डाल देता हूं test campaign ठीक है कि मतलब यह test campaign है मैं आपको बता रहा हूं टुटोरियल भी लिख दे रहा हूं यहाँ पर अब यहाँ पर देखेंगो इंटर बजट टाइप एंड इमांट यहाँ पर दो अपसन आपको मिलने डेली का campaign टोटल का अब यहाँ पर spend करना है आप tools and settings में जाके summary पर क्लिक करके मैं आपको दिखा दे रहा हूं summary पर क्लिक करके यहाँ पर आप अपने पैसे को add करोगे एक चीज़ यह भी जान लो कि पहले पैसा मत add करना पहले add वगरा बना लेना यहाँ पर add fund करके आप पैसा यहाँ पर add कर लेना जीतना भी add करना है आपको 2000 चलाना है 3000 चलाना है 5000 चलाना है यह totally आपके उपर depend करेगा ठीक है उसके बाद यहाँ पर आ जाओगे नीचे country बहुत important है बहुत सारे ले सकते हैं अन्य था आपको इंडिया अगर में टार्गेट करना आपके यूजर इंडिया में बैठे हैं तो आप इंडिया रखो यहाँ पर इंटर लोकेशन भी कर सकते हो बट मैं आपको recommend करूंगा इंडिया रखो इससे आपका जो views आएगा थोड़ा सस्ता पड़ेगा आपको लेंगवेज में आप हिंदी रहने दो और यहां पर multi format ads का एक सा आप्सन आपको दिख रहा है इसको आपको uncheck कर देना है यहां पर यह चीज़ अंचेक कर देना है और यहां पर जो related videos हैं बहुत सरे लोग यहां पर related video ads कर देते हैं वो भी नहीं आपको करना है एक ची यह जो चीज़ है uncheck कर देना इसको इसको हटा देना है ठीक है यह चीज टिक नहीं रहेगा मतलब यह चीज़ uncheck कर देना आपको बहुत सरे लोग भूल जाते हैं इस चीज़ को इस चीज़ को uncheck कर देना है उसके बाद आजाना है आपको यहां पर add group name group name आप कुछ भी डाल सकत कर देगा खुद दिखाएगा बहुत सरे लोग करते हैं यहां पर setting वगरा कर देते हैं target कर लेते हैं इसी वजह उनका add जो है proper तरीके से run नहीं होता है ठीक है और जो views आते हों बहुत महंगे पड़ते हैं उनको तो यहां पर keywords नहीं target करने topics नहीं target करने placement कुछ भी नहीं target कर करना है ठीक है उसके बाद आपको यहां पर अपनी वीडियो का link promote कर देना है अब वीडियो का link का जो है मैं simple देखा दे रहा हूं जैसे मैं अपनी चैनल का कोई भी एक वीडियो का link ले रहा हूं ठीक है अब मालो यह digital का रहा है यहां से कोई एक video में for example में ले लेता हूं चलो मालो यह मैंने इसपे वीडियो बनाइए यह ले ले रहा हूं यहां पर और यहां पर share का यहां पर share करके मैं copy किया वीडियो और यहां पर आया हम यहां पर मैंने इसका link डाला और आप देखर हो इस तरह से आ गया हूँ यहां पर जो skippable in stream ad in feed video ad आपको यह वाला option लेना है in feed video ad ठीक है अब जो heading लेना है यह लेना है बहुत ही अच्छा सा बहुत ही catchy heading जैसे माल लो यह मेरा spending limit 100% fix facebook ads का जो spending limit है उसके उस पर मैंने एक video बनाई है तो यहां पर लिखोगे fix your spending limit ठीक है यह हो गया आपका यहां पर डाल दोगे description आप कुछ भी लिख सकते हो यहां पर आप अपनी मर्जी से दो एक line लिख देना है ठीक है मैं बता रहा हूं तो आपको just क्योंकि जो user ad देखेगा यहां पर थोड़ा सा information आपको अपने content के बारे में यहां पर दे देना है तो यहां पर देख रहे हो 42 पैसे से 9 पैसे तक आपका आएगा 9 पैसे यहां पर दिखा दिया तो मतलब आपको यहां पर क्या करना है at least 10 पैसे कर देने है ठीक है अब 10 पैसे आप करोगे कम करोगे तो यह दिखाएगा कि भाही 10 पैसे पर चलेगा नहीं आपको बीडी सजिस्ट किया जा रहा है आप उस पर क्लिक करो बट कोई दिक्कत नहीं आप 10 पैसे रखो यहां पर 5 पैसे से 10 पैसे यानि अगर आप देखो आप यहां पर इस तरह की चीज़ें दिखा रही है कंटिन्यू टोबर वियू कर दो कैंपे नाम का बनके रेडी हो गया अब यह जाएगा रिव्यू में आफ्टर रिव्यू एड एड एप्रूब हो जाएगा आपका एड रन स्टार्ट हो जाएगा तो गाई अद़िए वग्या नाम कर लुकी उड़िए ल delegates चीजवें lefte